Arora Easy Education में सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपको मल्टीमीटर की डेफिनेशन, मल्टीमीटर के अंदर कौन-कौन से प्रकार होते हैं, एनालॉग मल्टीमीटर और एनालॉग मल्टीमीटर के अंदर डीसी वोल्टेज कैसे मापते हैं तथा मल्टी रेंज मल्टीमीटर का डिज़ाइन कैसे किया जाता है, ये बताने का प्रयास करूँगा। अंत में मैं एक न्यूमेरिकल एग्जांपल से इस डिज़ाइन को करके भी दिखाऊँगा। तो हम शुरू करते हैं मल्टीमीटर से। मल्टीमीटर यह वोल्टेज, करंट व रेजिस्टेंस माप सकता है, अतः इसे मल्टीमीटर कहते हैं। यानी ऐसा मीटर जिसमें वोल्टेज, करंट व रेजिस्टेंस तीनों एक ही मीटर के द्वारा नाप, नापी जा सकती है, उसे मल्टीमीटर कहते हैं। मीटर के साथ में मल्टी लग गया, एक से ज़्यादा मीटर उसमें एक के अंदर ही, एक बॉक्स के अंदर ही है। अच्छी क्वालिटी के मल्टीमीटर्स में कैपेसिटेंस, इंडक्टेंस, फ्रिक्वेंसी व डीबी भी माप सकते हैं। कुछ मल्टीमीटर ऐसे भी आते हैं जिनके अंदर हम कैपेसिटेंस, इंडक्टेंस, फ्रिक्वेंसी व डेसिबल भी माप सकते हैं। अब मल्टीमीटर्स का क्लासिफिकेशन देख लेते हैं। मल्टीमीटर्स दो प्रकार के होते हैं, पहला एनालॉग मल्टीमीटर, दूसरा digital multimeter. Analog multimeter scale पर एक पॉइंटर द्वारा रिजल्ट प्रदर्शित किया जाता है, यानी इसके अंदर जो रीडिंग है वो एक स्केल के ऊपर जो पॉइंटर की पोजीशन के अनुसार हम खुद रीड करते हैं। हमें स्केल के अकॉर्डिंग खुद कैलकुलेट करना पड़ता है उस रीडिंग को कि वो रीडिंग कितनी है। ये डायरेक्ट रीडिंग डिस्प्ले नहीं करेगा, रीडिंग हमें स्केल के अकॉर्डिंग खुद कैलकुलेट करनी पड़ती है। यहाँ हम permanent magnet moving coil meter PMMC meter काम लेते हैं। जो पॉइंटर देखने के लिए मीटर काम में ले रहे हैं, जो मेन इसका मीटर है वो है PMMC meter. AC voltage, DC voltage, DC current, resistance measure करने के लिए अलग-अलग सॉकेट या रोटरी स्विच यूज करते हैं। अब अलग-अलग वोल्टेज जैसे AC voltage, DC voltage, DC current, resistance, इनको मेजर करने के लिए या तो उसमें अलग-अलग सॉकेट्स बने होते हैं और सॉकेट्स के ऊपर रेजिस्टेंस है तो उसकी रेंज क्या है, डीसी वोल्टेज तो उसकी रेंज क्या है, इसी टाइप से एसी वोल्टेज उन रेंज के अकॉर्डिंग हम सॉकेट एक कॉमन और एक जो है वो सॉकेट में से एडजस्ट करके ये रीडिंग लेते हैं। या कई मीटर ऐसे होते हैं जिसमें एक रोटरी स्विच लगा होता है, उस रोटरी स्विच की पोजीशन हम जैसे एसी वोल्टेज में तो एसी वोल्टेज और कितनी रेंज है ये चीज़ें उससे सेट करने के बाद हम रीडिंग मेजर करते हैं। दो टेस्टिंग लीड्स काम में लेते हैं इसमें, दो टेस्टिंग काम में लेंगे, एक को एक को एक ब्लैक होगी और दूसरी रेड होगी। ब्लैक कॉमन के लिए और रेड पॉजिटिव के लिए। ब्लैक को नेगेटिव या माइनस जो ब्लैक है वहाँ पर या तो नेगेटिव लिखा हो या माइनस लिखा होगा, और रेड को जो है वो पॉजिटिव या प्लस वाले सॉकेट में, या तो पॉजिटिव लिखा होगा या उस पर प्लस बना होगा। तो ब्लैक को आप नेगेटिव में लगाएँगे और रेड को पॉजिटिव में लगाएँगे। जीरो एडजस्ट करने के लिए नॉब उपलब्ध कराई थी। और इसमें क्या है कि जो एनालॉग मल्टीमीटर है उसमें जो स्टार्टिंग पोजीशन है वो जीरो से कई बार आगे या पीछे हो सकती है, तो उसको एडजस्ट करने के लिए एक नॉब लगी रहती है। तो सब रीडिंग लेने से पहले हम उसमें एग्जैक्ट जीरो पर सेट कर लेते हैं ताकि रीडिंग आपकी सही आए। डिजिटल मल्टीमीटर सामान्यतः ये थ्री एंड हाफ डिजिट व सेवन सेगमेंट डिस्प्ले के साथ उपलब्ध होते हैं। तो इसके अंदर जो है वो जनरली हम जो यूज कर रहे हैं वो थ्री एंड हाफ डिजिट यानी एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे, वन नाइन नाइन नाइन। इसमें तीन डिजिट, चार डिजिट पूरे नहीं आते, तीन पूरे और चौथा डिजिट में सिर्फ एक ही इंक्लूड होता है। ये सेवन सेगमेंट डिस्प्ले के द्वारा इसमें हम रीडिंग देखने के लिए यूज करेंगे। अच्छी क्वालिटी के मल्टीमीटर्स में temperature, frequency, diode, transistor testing की सुविधा भी उपलब्ध है। जो अच्छे मल्टीमीटर्स आते हैं आजकल काफ़ी मल्टीमीटर्स में सुविधा रहती है कि उसमें टेम्परेचर भी, टेम्परेचर, फ्रिक्वेंसी, डायोड को चेक करना और ट्रांजिस्टर को चेक करने की सुविधा भी उपलब्ध रहती है। फंक्शन व रेंज के लिए रोटरी स्विच उपलब्ध रहता है। इनमें जो है हम कौन सा फंक्शन है, यानी वोल्टेज है, एसी वोल्टेज है, डीसी वोल्टेज है, करंट है, रजिस्टर है, उसके लिए और रेंज क्या है, इसके लिए एक रोटरी स्विच के द्वारा हम ये चीज़ें चूज करते हैं। डिजिटल मल्टीमीटर में एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर काम लेते हैं। डिजिटल मल्टीमीटर्स हैं क्योंकि आपकी जो रीडिंग है वो एनालॉग फॉर्म में, तो ए टू डी कन्वर्टर काम में लेते हैं और बाकी डिजाइन सर्किट के अंदर ही रहता है। Analog multimeter, अब हम देखते हैं कि एनालॉग मल्टीमीटर द्वारा डीसी वोल्टेज कैसे मेजर की जाती है। एनालॉग मल्टीमीटर द्वारा डीसी वोल्टेज मेजरमेंट सामान्यतः 10 वोल्ट, 50 वोल्ट, 250 वोल्ट, 1000 वोल्ट के जैक होल्स उपलब्ध रहते हैं। तो अगर हम एनालॉग मल्टीमीटर की बात करें तो उसमें 10, 50, ढाई सौ और एक हज़ार वोल्ट नापने की सुविधा रहती है। ये रेंज हाईएस्ट वैल्यू है, जीरो से दस वोल्ट, जीरो से पचास वोल्ट, जीरो से दो सौ पचास वोल्ट, इस टाइप से। किसी अज्ञात डीसी वोल्टेज मेजर करते समय मल्टीमीटर की वोल्टेज रेंज पहले हाईएस्ट पर रखते हैं व फिर वैल्यू के अनुसार सही रेंज ज्ञात कर रीडिंग नोट कर लेते हैं। और जब हमें पता नहीं कि वोल्टेज कितनी है, लेकिन हमें ये पता है कि अगर वोल्टेज इतना पता होना चाहिए वोल्टेज एसी वोल्टेज है या डीसी वोल्टेज है। यदि हम यहाँ डीसी वोल्टेज की बात कर रहे हैं, ये पता है, तो उसको हम जब प्रॉप्स कनेक्ट करेंगे अननोन डीसी वोल्टेज के लिए, तो आप उसमें हाईएस्ट रेंज ले लें, ये सुविधा के लिए आपकी, ताकि मीटर जो है ख़राब ना हो। तो यदि आपको ये पता नहीं कि वोल्टेज कितनी है, सब हज़ार वोल्ट से शुरू कर लें। हज़ार वोल्ट में अगर रीडिंग में देखेंगे, रीडिंग अगर बहुत कम है, उस, उस लग रही है आपको, एक्चुअल वैल्यू आपको बहुत कम लग रही है, तो हज़ार से फिर नीचे जिस रेंज में लग रही है एग्जैक्ट, तो उस रेंज के अंदर कन्वर्ट। जैसे आपको लग रहा है कि जीरो से पचास वोल्ट की रेंज की डीसी वोल्टेज, तो पचास वोल्ट वोल्ट वाली स्केल में कन्वर्ट कर लें। तो ये मेजर करते टाइम सेफ्टी के लिए हम ऐसा करते हैं। उसके बाद आते हैं मल्टीप्लायर रजिस्टर। अब जो मल्टीमीटर डीसी वोल्टेज मीटर में कैसे बनाते हैं, उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं वो बताने जा रहा हूँ। किसी भी करंट मीटर के सीरीज में रजिस्टर या मल्टीप्लायर उसे डीसी वोल्ट मीटर में कन्वर्ट कर दें। अब डीसी वोल्ट मीटर बनाने के लिए क्या कर रहे हैं हम कि कोई करंट मीटर है, उसकी सीरीज में अगर हम कोई रेजिस्टेंस लगा दें तो रेजिस्टेंस की वैल्यू के अकॉर्डिंग हम उसकी रेंज सेट कर सकते हैं, और एक ये जो करंट मीटर है वोल्ट मीटर की तरह काम है, काम करने लग जाएगा। सीरीज में लगा रजिस्टर मूवमेंट या करंट मीटर में से फ्लो होने वाली करंट को लिमिट कर देता है। तो सीरीज में रजिस्टर लगाएँगे, वो करंट मीटर की मैक्सिमम कैपेसिटी से ज़्यादा करंट उसमें से फ्लो नहीं होने देगा ताकि वो जले नहीं। तो करंट की वैल्यू को लिमिट करने का काम कौन करेगा, सीरीज वाला मल्टीप्लायर रजिस्टर। तो ये मल्टीप्लायर रजिस्टर की वैल्यू के अकॉर्डिंग हम अलग अलग वैल्यू के अलग अलग रेंज के डीसी वोल्ट मीटर्स डिजाइन कर सकते हैं, ताकि यह फुल स्केल डिफ्लेक्शन करंट से ज़्यादा ना हो। जो उसकी maximum full scale deflection current है उससे ज़्यादा करंट फ्लो ना करे, इसके लिए हम सीरीज वाला रजिस्टर काम में लेते हैं। डीसी वोल्ट मीटर की सर्किट के दो पॉइंट्स के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस मेजर करता है। तो ये कोई भी दो पॉइंट्स के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस मेजर करेगा, या कोई ईएमएफ सोर्स है, कोई वोल्टेज सोर्स है, तो वोल्टेज सोर्स की वोल्टेज मेजर करनी है, तब आपका डीसी वोल्टेज डीसी वोल्ट मीटर काम में आएगा। इसलिए इसे दोनों पॉइंट्स के पैरेलल या समानांतर में लगाया जाता है। तो डीसी वोल्टेज जब भी मेजर काम में लेना आपको, तो अननोन जो भी डीसी वोल्टेज है उसके पैरेलल में लगाएँगे, दोनों पॉइंट्स के पैरेलल में डीसी वोल्ट मीटर को कनेक्ट करेंगे। मीटर के टर्मिनल्स को पॉजिटिव या नेगेटिव मार्क किया जाता है, तो पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल्स के बीच में हम डीसी वोल्ट मीटर की प्रॉप्स को कनेक्ट करके और रीडिंग नोट करते हैं।
अब आते हैं मल्टी रेंज वोल्ट मीटर किस टाइप से डिजाइन करते हैं। मल्टीप्लायर का मान ज्ञात करना। अब आपको करंट मीटर जो है उसकी सीरीज में कितना वैल्यू का रेजिस्टेंस लगाना पड़ेगा उसको वोल्ट मीटर में कन्वर्ट करने के लिए, ये कैलकुलेट करते हैं। तो पहला डायग्राम में मैंने ये दिखाया है, इसके अंदर मैंने एक रजिस्टर आर एस दिखाया सीरीज में, और ये आपका करंट मीटर का जो है वो रेजिस्टेंस आर एम है, और इसमें से फ्लो होने वाली करंट यदि I am है, और यहाँ जो वोल्टेज है वो वी है। तो I am movement का deflection current I F S T, full scale deflection current कितना I am है। करंट मीटर का जो फुल स्केल डिफ्लेक्शन करंट कितना, यानी कितने करंट पर ये, यानी मैक्सिमम करंट जो उससे मेजर की जाती है वो that is called full scale deflection current. R M movement का इंटरनल रेजिस्टेंस, इस करंट मीटर का जो इंटरनल रेजिस्टेंस यदि वो आर एम है, और R S multiplier resistance, series में कितना रेजिस्टेंस लगाएँगे उसको बोलते हैं मल्टीप्लायर रेजिस्टेंस। We, we क्या मतलब है full scale voltage of the instrument, instrument की फुल स्केल वोल्टेज कितनी है ये हम डिसाइड करेंगे कि हमें 10 वोल्ट का वोल्ट मीटर बनाना है, 100 वोल्ट का बनाना है, 50 वोल्ट का बनाना है, तो वी वो वैल्यू है। अब इस किरचॉफ वोल्टेज लॉ से आप देख सकते हैं V is equal to I M into R S plus R M. ये सिंपल ओम्स लॉ के अकॉर्डिंग देख लें कि टोटल वोल्टेज वी है और किसके क्रॉस है वो आर एस और आर एम सीरीज में लगे हुए हैं, तो V is equal to I M into R S plus R M, या V is equal to I M R S plus I M R M, इसको ब्रैकेट को ओपन कर दिया, या I M R S is equal to V minus I M R M, या I R S is equal to V minus I M R M upon I M, या is equal to V upon I M minus R M. तो इस तरह से आर एस की वैल्यू आप डिफाइन कर सकते हैं। इसी तरह से अब इसमें आपको आर एम भी पता है, I am भी पता है और वी भी पता है, तो इजीली आप अगर आपने एक ही रेंज का वोल्टमीटर बनाना है तो इस तरह से आप I S R S calculate करके और सीरीज में उतनी वैल्यू का रेजिस्टेंस लगा देंगे तो ये आपका डीसी वोल्ट मीटर की तरह काम करने लग जाएगा। अब ये कई बार क्या होता है कि हमें ज़्यादातर यही यूज़ करते हैं कि मल्टी रेंज का डीसी वोल्ट मीटर बनाना है, तो उसमें कई रेंज एक ही मीटर में आ जाएं और अपनी सुविधा से उसकी रेंज आप सेलेक्ट कर लें। तो सेकंड वाला डायग्राम में दिखा रहा हूँ, इस डायग्राम में आपको R one, R two, R three, R four चार रेजिस्टेंस दिखाए गए हैं। और ये चार रेजिस्टेंस किस लिए लगाए हैं कि चार रेंजेस के डीसी वोल्ट मीटर बनाने के काम आते हैं। तो मल्टीप्लायर को सामान्यतः वोल्ट मीटर के अंदर ही माउंट किया जाता है। जो मल्टीप्लायर जो लगे होते हैं वोल्ट मीटर के अंदर ही माउंटेड रहते हैं, बाहर उसमें दिखते नहीं हैं आपको। माना we one range के लिए रजिस्टर मान लिया कि हमने कि आर वन रजिस्टर के द्वारा जो रेंज बनाई थी वो we one है, are to के कारण we to range का वोल्ट मीटर बनता है, आर थ्री के कारण जो है वो we three और आर फोर के कारण we four. तो चार रजिस्टर लगा दिए अपने और ये चार रेंजेज आपके इसको we one बोल दीजिए, इसको we to बोल दीजिए, इसको we three बोल दीजिए और इसको आपके we four. तो चार रेंजेस के वोल्ट मीटर बन जाएँगे यदि आप R one, R two, R three, R four इस टाइप से उनकी रेंज के अकॉर्डिंग आप कैलकुलेट कर लीजिए। जैसा मैंने ऊपर करके दिखाया, आर एस की वैल्यू कैलकुलेट कर, करते हैं तो आर एस की जगह हम एक रेजिस्टेंस की जगह R one, R two, R three और आर फोर है। तो इस तरह से कैलकुलेट करके आप इसको डिजाइन कर सकते हैं। इसी को आप दूसरे ढंग से भी डिजाइन कर सकते हैं। ये सेकंड वाला डायग्राम मैंने दिखाया है, इसमें ये तो वही है आर एम और I am, लेकिन जो रेजिस्टेंस है वो एक ही साथ सीरीज में लगे। पहले R four, R three, R two, R one, सारे रेजिस्टेंस लगातार सीरीज में। We one range के लिए रेजिस्टेंस जो चूज किया है, यूज हो रहा है वो R one plus R two plus R three plus R four. V two के लिए जो चूज हो रहा है वो है R two plus R three plus R four, और we three के लिए जो है वो आर थ्री और प्लस आर फोर, और we four के लिए आर फोर। तो इस तरह से आप अलग अलग रेंज के लिए जो है वो रेजिस्टेंस कितना आएगा ये ऊपर की तरह ही कैलकुलेट करके ये DC volt meter, multi range का डीसी वोल्ट मीटर डिजाइन कर सकते हैं। ये अल्टरनेट सर्किट है, alternate circuit of multi range DC volt meter. तो दो, दोनों में से कोई भी सर्किट आप यूज कर सकते हैं। अब एक न्यूमेरिकल एग्जांपल से मैं इसको बताने का प्रयास करता हूँ। A basic d'Arsonval movement with internal resistance R M hundred ohm and full scale deflection current IFSD is 1 milliampere is to be converted into multi-range DC voltmeter with voltage range of 0 to 10 volt, 0 to 50 volt, 0 to 250 volt, 0 to 500 volt. The circuit arrangement of given figure is to be used for this voltmeter. ये सर्किट अरेंजमेंट सेकंड वाला यूज कर रहे हैं, इसमें सेकंड वाले में आर वन, are to और आर थ्री और आर फोर सीरीज में लगे हुए हैं। अब वैल्यू कैलकुलेट करके दिखाते हैं। आर फोर जो है वो आर फोर जो है लोएस्ट रेंज के लिए आर फोर काम में लिया जाएगा, मान लीजिए ये we four है, और we one जो है वो क्या होगा हाईएस्ट रेंज के लिए R one plus R two plus R three plus R four, ये हाईएस्ट रेंज के लिए। तो we one आपका हाईएस्ट रेंज है और we four आपका लोएस्ट रेंज है। अब टोटल रेजिस्टेंस निकालते हैं। टोटल रेजिस्टेंस आर टी कितना है, ten volt upon one milli ampere. अब सबसे जो we four आपका टेन वोल्ट है, तो टेन वोल्ट ओम्स लॉ के according ten volt upon current one milli ampere जो I F S D है, तो ये आ गया टेन किलो ओम। तो R four plus R M, R four plus R M, R T किसके बराबर है, आर फोर और आर एम का सम है, तो R four is equal, R four क्या होगा, R T minus R M. R T आपने कैलकुलेट कर लिया टेन किलो ओम है, ten kilo ohm minus R M आपको दिया हुआ है हंड्रेड ओम, तो ये आ गया नौ हज़ार नौ सौ ओम। तो आर फोर की वैल्यू आ गई नौ हज़ार नौ सौ ओम। तो we four range के लिए रेजिस्टेंस की वैल्यू आ गई आर फोर नौ हज़ार नौ सौ। अब फिफ्टी वोल्ट रेंज के लिए we three निकालना है आपको, we three position पर करेंगे तो आर टी कितना होगा, fifty volt upon one milli ampere, fifty volt upon one milli ampere किसकी कितनी वैल्यू होगी, फिफ्टी किलो ओम होगी। तो आर थ्री किसका बराबर होगा, R T minus R T में अब दो रेजिस्टेंस का सम है, आर तीन रेजिस्टेंस का, R three plus R four और आर एम. तो इसके अंदर आपको आर टी में से यदि आप आर फोर और आर एम को घटा दें, रिड्यूस कर दें, सब्ट्रैक्ट कर दें, तो बचेगा क्या आपका? आपका सिर्फ आर थ्री बचेगा, क्योंकि आर टी के अंदर आर टी किसके बराबर है? R T is equal to R three plus R four plus R M, ये है। तो आर थ्री किसके बराबर हो गया? R T minus R four plus R M. तो ये वैल्यू हो गई fifty minus ten kilo ohm, ये हमने ऊपर निकाली थी पहले, तो ये आ गया फोर्टी किलो ओम। तो टू फिफ्टी वोल्ट रेंज के लिए या वी टू पोजीशन के लिए आर टी की वैल्यू आ जाएगी two fifty volt upon one milli ampere, two fifty kilo ohm. तो are to की वैल्यू क्या आ जाएगी? R T minus R three plus R four plus R M, ये होगा two fifty kilo ohm minus fifty kilo ohm, तो ये आ गया टू हंड्रेड किलो ओम। पाँच सौ वोल्ट रेंज के लिए हम वी वन पोजीशन वाली रेंज निकालते हैं तो R T is equal to five hundred volt upon one milli ampere, ये फाइव हंड्रेड किलो ओम आ गया। तो आर वन जो है वो R T minus R two plus R three plus R four plus R M, तो आर टी जो है उस चारों रेजिस्टेंस और आर एम का सम है, तो इसलिए आर वन की वैल्यू आर टी में से R two R three R four R M को सब्ट्रैक्ट करने पर आ जाएगी। तो फाइव हंड्रेड माइनस ऊपर आपने निकाला था ऑलरेडी ये टू हंड्रेड किलो ओम है, two hundred kilo ohm, two R T आपको टू फिफ्टी किलो ओम था पिछली रेंज, टू फिफ्टी किलो ओम ये पहले निकाल चुके हैं आर टी, क्योंकि आर टी जो है पिछली रेंज का जो आर टी था वो माइनस करेंगे तो five hundred minus two fifty kilo ohm, तो ये आ गया आपका टू फिफ्टी किलो ओम। तो इस तरह से हमने देखा कि R one, R two, R three और आर फोर की वैल्यू आप कैलकुलेट कर लेते हैं, जो कि आपकी range ten volt, fifty volt, two fifty volt और टेन वोल्ट, फिफ्टी वोल्ट, ये हमने जो निकाली है आप देखें टेन, फिफ्टी, टू फिफ्टी और फाइव हंड्रेड वोल्ट, ये चार रेंज के लिए आपने कैलकुलेट कर लिया। इन वैल्यू को रेजिस्टेंस लगा देंगे तो ये आपका डीसी वोल्ट मीटर अलग अलग रेंज के लिए काम करने लगेगा। इसमें रोटरी स्विच द्वारा इनकी रेंज को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैंने आपको मल्टीमीटर्स की टाइप, बेसिक आइडिया, एनालॉग और डिजिटल मल्टीमीटर का, उसके बाद मैंने डिजिटल वोल्ट मीटर को एनालॉग टाइप के डिजिटल वोल्ट मीटर को किस तरह से डिजाइन करते हैं ये समझाने का प्रयास किया और एक न्यूमेरिकल एग्जांपल के द्वारा उसको कैलकुलेट करके भी दिखाया। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो उसको लाइक और शेयर करें। इस चैनल को पहली बार देखने वाले इस चैनल को सब्सक्राइब करें। इस वीडियो के बारे में कोई कमेंट, क्वेरी या फीडबैक तो ज़रूर लिखें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।